तो यहां आपने अभी जोड़ दो दो चीज देखा, जितने भी रेंडरिंग देखे, जितने भी आप वीडियो वाक्थू देखे, जो साथ 3D में आप देख रहते, वो सारा आपका भी कही न कहीं मन कर रहा होगी, काश मुझे भी ये सब बनाना आता, और मेरा कहना है कि आप लोग को ये आना ही चाहिए, क्यों खुद का कर्सेंटेंसी खोल सकते हो, अगर आप ये सारा की सीखते हो, जिसमें अगर आप सौफ्ट्रे की बात कहे तो आप देख सकते हो, रेविट अर्किटेक्टर, ऑर्टोकैड हो गया, 3DX मैक्ट हो गया, गुगल स्केचप हो गया, ये सारा सोफ्ट्रे की आप सीख सक purpose से आपको जो चीच करना है जैसे अगर आप वास्तु के इसाप से किसी drawing को अगर आप design करते हो तो वहाँ पे आपको built up area super built up area हो गया floor area ratio हो गया यह सब चीच कैसे निकालते हैं इन सब चीच अप क्या function है किसी building का जो story होता है वो किस किस parameter पे design होता है उसके बाद यहाँ पे submission drawing की बात आती है क्योंकि इसके बिना आप अपना घर बना ही नहीं पाओगे आपके building के structure parameters है वो क्या क्या होने वाला है specification क्या होने वाला है उसको हम लोग नवर निकम से pass करवाने के लिए आपको यह submission drawing चाहिए होता है इस submission drawing को बनाया कैसे जाता है क्या क्या चीज ध्यान में रखना है इसको बनाते वाक्त फिर NBC यानि कि national building code है इसका आपको help लिना पड़ेगा आपके घर को बनाने के लिए ताकि जब अपने घर को sanction के लिए आगे बढ़ाओ तो आपको कोई दिक्कत ना हो तो यह सब technical parameters यह सब technical knowledge आपको पता होना चाहिए सिब software सीखने से नहीं होगा उसकी बाद आता है यहाँ पे 3D elevation का चाहिए वो अंदर से हो चाहिए वो बाहर से हो आपका घर अंदर से कैसा दिखने वाला है बाहर से कैसा दिखने लेके तो यह सब software ऐसा है ना जो आप घर पे रहके अगर एकदम आप खाली बैटे हो तो नहीं भी तो आपको कुछ ना कुछ तो काम देही देगा तो यह सब चीज खाली नहीं जाता है यह सब skill आजकल बहुत ज़्यादा काम आ रही है और अभी के time में अगर आप देखोगे तो बड़े बड़े client हो या चोटे client हो अगर आप किसी client को अपने तरफ attract करना चाते हो तो आप लोग क्या करते हो कि घर का walkthrough बनवाते हो कि आपका घर जब बन जाएगा तो इस तरीके से दिखेगा बाहर से elevation दिखाते हो कि जब बन जाएगा तो इस तरीके से दिखेगा जिससे client का सामने क्या होता है कि उसको अपना घर दिख जाता है कि बनने के बाद किस तरीके से दिखने वाला है और selling में बिचने में बहुत ही आसानी होती है तो सभी contactors सभी client आजकल क्या करते हैं कि इसका help जरूर लेते हैं तो इन सब software के through आप HD quality render views और walkthrough बनवा सकते हो और आप सीख जाओगे आप खुद बनाओगे तो इसका एक बहुत अच्छा impact परता है client के उपर और सिर्फ यही नहीं working drawings हो गई इसका भी knowledge आप लोग का पास होना चाहिए technical point of view से जिसमें आपको elevation, section, structural drawing हो गया MEP, plumbing के drawings जितने भी joinery होता है जितने भी fittings होता है इस सारा चीज आपको drawing से पता चलेगा और इस सब drawing आपको कैसे बनाना है इस सारा skill आपको इस software सारे में cover किया आता है तो आप भी चाहते हो अगर कि इस तरीके का सारे software हम भी सीखे इस तरीके का सारे काम हम भी कर पाए और कुछ से कुछ earn कर पाए तो civil guruji आप लोग के लिए लाया है architecture software training जिसका market value अभी 12,000 है लेकिन civil guruji आपको provide कर रहा ही है 3,999 रुपेज में first 125 engineers के लिए ही safe तो अगर आपको ये course इस discounted offer में चाहिए तो आपको मेरा code CIVIL को apply करना ही पड़ेगा तब ही आप इसको इस discounted price में ले सकते हो वरना आपका ये पड़ेगा 12,000 रुपया तो इसी वीडियो को description में आपको link मिल जाएगा उस link से जाके आप मेरा code CIVIL को apply जरूर कीजिएगा भूलिएगा मत नहीं तो आपको ये discounted offer में नहीं मिलेगा और याद रहे हैं ये 125 first engineers के लिए ही valid है इस course से कुछ benefits के बारे में अगर हम लोग यहाँ पर बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ से course complete करने के बाद आपको authorized certificate मिलने वाला है जिसका all over इंडिया में valid है और सारही software certification यहाँ पर CAD desk के द्वारा authorized है जो की official partner है autodesk का तो यहाँ पर आपको 200 plus से भी ज़्यादा के pre-recorded videos मिल जाते है regular doubt session आप लोग का यहाँ पर होता रहता है trainer का support आपको यहाँ पर मिलेगा और इस course का validation आपको यहाँ पर 365 days का मिल जाता है जिसमें आप multiple times इस course को देख के बार-बार इसको repeat कर सकते हो तो यह सब वो course certificate है जो की आपको individually दिये जाएंगे CAD का अलग से, Google Search Up का अलग से TEDxMax का अलग से, Revit का अलग से और यह सारे ही आपके CAD desk के द्वारा authorized है तो याद रहे यह 125 engineers को ही मिलने वाला है 3999 डूपीज में अगर आप मेरा code CIVIL को apply करते हो तो अगर आपके मन में कोई भी query है तो इसी वीडियो को description में आपको contact number मिल जाएगा जिस पर आप call करके easily बात कर सकते हैं और यहाँ पर आप engineers के review भी देख पा रहे हो आप चाहो तो website पर भी जाकर देख सकते हैं सिविल गुरूजी के वहाँ भी आपको review पर एडिटर बे मिल जाएगे कि जो engineers आपको कोर्स किये हैं उनका क्या कहना है उनको क्या benefit मिला है उनका feedback ऐसा रहा है तो आप भी अगर अपनी consistency खुद की खोलना चाहते हैं self-employed होना चाहते हैं खुद का start-up करना चाहते हैं तो यह course आप लोग को सीखना चाहिए तो अगर आप खुद का start-up करना चाहते हैं तो आप सिविल गुरूजी की help ले सकते हैं क्योंकि उनका ही कहना है कि कुछ करना है खास तो चलो हमारे साथ सिविल के बाद गुरूजी के साथ तो फ्रेंट्स आज के लिए इतना ही है मिलते हैं नेक्स वीडियो में जैहन